नमस्कार। प्रेयांसः शिक्षार्थिनः दर्शकाश्च, अहं पुनीत त्रिपाठी, वरिष्ठ कार्यकारी अधिकारी, राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थानतः। माध्यमिक स्तर हेतवे संस्कृत विषयकेऽस्मिन् कार्यक्रमे यस्य शीर्षकः अस्ति शल्यचिकित्साजनकः सुश्रुतः, भवतां हार्दं स्वागतम् अभिनन्दनं च व्याहरामि। आप सभी लोग जानते हैं जैसा कि कि मरीज हमेशा वैद्य या चिकित्सक के पास जाते हैं। वैद्य उनके रोगों का निदान करते हैं, उन्हें दवाइयाँ देते हैं और उनके रोगों को दूर करते हैं। अगर किसी व्यक्ति का किसी दुर्घटना में अंग भंग हो जाता है अथवा शरीर में यदि घाव उत्पन्न हो जाते हैं, तब ऐसी परिस्थिति में क्या करते हैं? हम सभी उस मरीज को किसी कुशल शल्य चिकित्सक के पास लेकर जाते हैं। वह शल्य चिकित्सक उस दर्द से भरे हुए अंग को शल्य क्रिया के द्वारा खोलता है और उसके टूटे हुए हड्डियों को पुनः जोड़ता है और जोड़ करके उस मरीज को उसकी त्वचा को पुनः सिल करके उसे उसके घर पर भेज दिया जाता है, जिससे वह मरीज समय के साथ धीरे-धीरे स्वस्थ होने लगता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि शल्य क्रिया के जनक सुश्रुत थे? सुश्रुत प्राचीन भारतीय वैज्ञानिक भी थे। उन्होंने न केवल शल्य क्रिया अपितु प्लास्टिक सर्जरी, जिसे संस्कृत भाषा में त्वक प्रत्यारोपण कहते हैं, उसके भी जनक थे। आज के इस अध्याय में हम उन्हीं महर्षि सुश्रुत के विषय में पढ़ेंगे। प्रिय शिक्षार्थियों, आइए हम आज के अपने इस अध्याय के मूल पाठ को पढ़ लेते हैं। सबसे पहले तो चैप्टर की हेडिंग, हेडिंग है शल्य चिकित्सा जनकः सुश्रुतः। चिकित्सा विज्ञाने विभागद्वयं वर्तते, औषध चिकित्सा शल्य चिकित्सा च। आयुर्वेदस्य प्राचीनतमौ ग्रन्थौ चरक संहिता सुश्रुत संहिता च। चरक संहिता नाम औषध चिकित्सा ग्रंथः चरकेण तथा सुश्रुत संहिता नामकः ग्रन्थः च महर्षिणा सुश्रुतेन रचितः इति मन्यते। सुश्रुतस्य नामोल्लेखः वाल्मीकि रामायणे अपि अस्ति। सः विश्वामित्रस्य पुत्रः आसीत्। शल्यचिकित्सायां यंत्रशस्त्रक्षार अग्नि प्रणिधानानि इति चत्वारि शल्यविधानानि वर्णितानि। किं नाम शल्यम्? शल्यवत्तुदति तत् शल्यम्, तस्य निरसनं शल्यकर्म।
उत्तमः शल्यचिकित्सकः कीदृशी भवेत् इति विषये वर्णयति सुश्रुतः। शौर्यम् आशु क्रियाशस्त्र तैक्षण्यम् अश्वेदवेपथुः असम्मोहश्च वैद्यस्य शस्त्रकर्मणि शस्यते। सुश्रुतोक्तानां शस्त्रकर्माणि उपयुज्यमानानां यन्त्राणां संख्या शताधिका अस्ति। वस्तुतः शस्त्रकर्मणि वैद्यस्य हस्त एवं प्रधानतमः। सर्वाणि अपि यन्त्रकर्माणि तदधीनानि। शस्त्राणि षट्प्रकारकाणि, तद्यथा स्वास्तिकयन्त्राणि, संदंशयन्त्राणि, तालयन्त्राणि, नाड़ीयन्त्राणि, शलाकायन्त्राणि, उपयन्त्राणि चेति। तत्र चतुर्विंशति स्वास्तिकयन्त्राणि, द्वे संदंशे, द्वे तालयन्त्रे, विंशति नाडयः, अष्टाविंशतिः शलाकाः, पञ्चविंशति उपने उपयन्त्राणि च सन्ति। एतेषां कानिचित् यन्त्राणां मुखानि नानाप्रकाराणां मृगपक्षीणां मुखैः सदृशानि प्रायः भवन्ति। यथा प्राणिमुखानि वस्तु गृह्णन्ति तथैव दृढतया एतैः अपि शल्यज्ञः रुग्णस्य शरीरस्य अङ्गं ग्रहीतुं शक्नुवन्ति। हम इस अध्याय को दो विभागों में विभक्त करते हैं। पहला है प्रथम अंश और दूसरा है द्वितीय अंश। तो यह जितना भी हमने मूल पारायण किया है, मूल पाठ का हमने अध्ययन किया है, वह प्रथम अंश में आते हैं। आइए अब उन्हीं प्रथम अंश को हम अच्छे से व्याख्यात्मक शैली से समझते हैं। क्या कहा गया है? सबसे पहले लेखक चिकित्सा विज्ञान के दो विभागों के बारे में बताते हैं। पहला है औषध चिकित्सा, जिसमें केवल चूर्ण या गोलियों अथवा रस, जिसे आप सिरप कहते हैं, इत्यादियों के द्वारा चिकित्सा का संपादन किया जाता है। अर्थात जो औषध विभाग है उसके अंदर चिकित्सक किस प्रकार से केवल दवाइयों के माध्यम से ही रोगी के या मरीज के शरीर में जो व्याप्त रोग हैं उनको किस प्रकार से नष्ट करता है, इसके विषय में वे वहां पर वर्णन करते हैं। तथा ही उसी प्रकार वे जब हम देखते हैं कि दूसरा जो विभाग आता है वह आता है शल्य का विभाग, और शल्य विभाग में हम लोग जानते हैं कि शल्य विभाग में क्या बताया गया है। शल्य विभाग में बताया गया है कि किस तरह से हम ऑपरेशन के माध्यम से या अंगों को ऑपरेशन की क्रिया के द्वारा हम ठीक कर सकते हैं। शल्य चिकित्सा जहां पर शल्य क्रिया के माध्यम से रोग को ग्रसित अंगों, रोग से ग्रसित अंगों को खोलकर रोग के कारक को निकालकर उस स्थान को पुनः बंद कर दिया जाता है, वही शल्य क्रिया कहलाती है। अर्थात शल्य क्रिया के माध्यम से जिस स्थान पर अंग में हमें किसी रोग इत्यादि का वहां आभास होता है कि इस स्थान पर रोग है, उस स्थान को ऑपरेशन के माध्यम से कट करके उसके अंदर जो कारक है, यानी जिस कारण से उस स्थान पर रोग उत्पन्न हो रहा है, उसको निकाल दिया जाता है। वह किस क्रिया के अंतर्गत आता है? तो वह आता है शल्य चिकित्सा के अंतर्गत। शल्य क्रिया के माध्यम से रोगों के ग्रसित अंगों को खोलकर उनके रोगों को नष्ट कर दिया जाता है, वह शल्य क्रिया कहलाती है। तदनंतर आयुर्वेद के दो प्राचीनतम ग्रंथ हैं। पहला चरक संहिता, जो कि औषध चिकित्सा ग्रंथ है, जिसकी रचना चरक ऋषि ने की है, और दूसरा सुश्रुत संहिता, जो कि शल्य चिकित्सा का ग्रंथ है, जिसे महर्षि सुश्रुत ने रचा है, यानी उसको लिखा है। प्रश्न उठता है कि ये सुश्रुत हैं कौन? तो उत्तर देते हैं कि रामायण में सुश्रुत का उल्लेख मिलता है। यह बताता है कि सुश्रुत का जीवन काल वाल्मीकि से भी पूर्व था। इस प्रकार आज से करीब ढाई हजार साल पहले सुश्रुत का नाम सुप्रसिद्ध था। अर्थात रामायण ग्रंथ की रचना महर्षि वाल्मीकि ने की है और उन्हीं महर्षि वाल्मीकि ने अपने रामायण ग्रंथ के अंदर महर्षि सुश्रुत का जिक्र किया है, वहां उनका वर्णन किया गया है। तो इससे सिद्ध होता है कि महर्षि सुश्रुत महर्षि वाल्मीकि से भी पूर्व थे। सुश्रुत विश्वामित्र के पुत्र थे ऐसा कहा जाता है, लेकिन उनके विषय में अधिक प्रमाण स्पष्ट नहीं होते हैं। उनका नाम उनके महान कार्यों के द्वारा यश को प्राप्त करते हुए आज भी जीवित है। यानी सुश्रुत के द्वारा किए गए कर्मों के अनुसार उनका नाम आज इस चराचर जगत में व्याप्त है। शल्य कर्म क्या होता है?
शल्य क्रिया के द्वारा रोगों का अध्ययन होता है, अर्थात उनको नष्ट कर दिया जाता है। शल्य कर्म यह पद शल्य शब्द से उत्पन्न होता है, जो कि शल्यम बनता है और तीखे नुकीले कांटों की तरह जो दर्द देता है वह भी शल्य कहलाता है। उस समय का या उस रोग का निष्कासन ही शल्य चिकित्सा कहलाता है। ऐसा शल्य चिकित्सा शास्त्र में इसके विषय में वर्णन किया गया है। शल्य विधान क्या है? शल्य चिकित्सा में चार प्रकार के शल्य विधाएँ बताई गई हैं। वे चारों इस प्रकार हैं। पहला है यंत्र प्रणिधान, जिसमें आप यंत्रों का प्रयोग देखते हैं। दूसरा है शस्त्र प्रणिधान, तीसरा है क्षार प्रणिधान, चौथा है अग्नि प्रणिधान। ये चार प्रकार के विधान बताए गए हैं जो कि अलग-अलग प्रकार से शल्य क्रिया के अंतर्गत आते हैं। महर्षि सुश्रुत के अनुसार शल्य चिकित्सा का लक्षण बताया गया है कि शौर्यम आशु क्रियाशस्त्र तैक्ष्ण्यम अस्वेद वेपथुः असम्मोहश्च वैद्यस्य शस्त्रकर्मणि शस्यते। अर्थात चिकित्सक कैसा होना चाहिए? तो चिकित्सक सूर होना चाहिए। सूर का अर्थ साहसी होना चाहिए, उसके अंदर किसी भी प्रकार का डर नहीं होना चाहिए, कार्य को शीघ्रता से संपन्न करने वाला होना चाहिए, आशु क्रिया वाला वो होना चाहिए। अर्थात अगर चिकित्सक किसी मरीज का ऑपरेशन कर रहा है तो उसको यथाशीघ्र संपादित करने का वह कार्य करे। पता चला कि मरीज को उसका ऑपरेशन होना है, डॉक्टर ने चीरा फाड़ा किया ऑपरेशन के लिए और उसको खोल करके आराम से साइड में बैठ के चाय पान हो रहा है, तो ऐसी अवस्था में मरीज को कई तरह के रोग और भी उत्पन्न होने के डर होते हैं। इसलिए शल्य क्रिया में दक्ष होना चिकित्सक का लक्षण कहलाता है। वह अपने काम, काम को, अपने कर्म को शीघ्र शीघ्र संपादित करने वाला होना चाहिए। उसके शस्त्र और यंत्र नुकीले होने चाहिए। जिन शस्त्रों के द्वारा, जिन यंत्रों के द्वारा उस चिकित्सक के द्वारा शल्य क्रिया करनी की जानी है या जो ऑपरेशन किया जाना है, वह वो जो यंत्र है वह नुकीले होने चाहिए, धारदार होना चाहिए।
शल्य क्रिया के समय उसके अंदर भय या भय से उत्पन्न होने वाला पसीना नहीं दिखना चाहिए। यानी वह जो डॉक्टर है वह निडर होना चाहिए। ऑपरेशन के समय उसके हाथ नहीं कांपने चाहिए और डर के कारण उसके चेहरे पर किसी भी प्रकार का पसीना नहीं होना चाहिए। यह भी एक चिकित्सक का लक्षण बताया है। अंत में वह डॉक्टर मोह से रहित और मन से स्थिर होना चाहिए। यह ना हो कि डॉक्टर ऑपरेशन यहां कर रहा है लेकिन ध्यान उसका कहीं और है, अन्यथा अनर्थ हो सकता है। और वह मोह से रहित होना चाहिए, उसके अंदर किसी भी प्रकार का मोह नहीं होना चाहिए। वह एकदम फ्री दिमाग के साथ वो बैठ करके ऑपरेशन का कार्य संपादित करे, ऐसा लक्षण बताया गया है। महर्षि सुश्रुत ने शल्य चिकित्सा के लिए सौ से अधिक यंत्रों का निर्धारण किया है, लेकिन उनमें हाथ को उन्होंने सबसे प्रधान यंत्र माना है। यदि हाथ ही नहीं होगा तो चिकित्सक शल्य क्रिया का संपादन कैसे करेगा? क्योंकि शल्य क्रिया के लिए शस्त्रों की जरूरत पड़ती है, अलग-अलग यंत्रों की आवश्यकता पड़ती है। अब ऐसे में अगर उस डॉक्टर के या किसी व्यक्ति के पास हाथ ही नहीं है तो वह किस प्रकार से उस वस्तु को पकड़ सकता है? तो उसके लिए हाथ, और वो भी सक्षम हाथ होने आवश्यक हैं। यह बताया गया है कि यदि हाथ ही नहीं रहेगा तो चिकित्सक शल्य क्रिया का संपादन कैसे करेगा, क्योंकि सभी यंत्र हाथों के अधीन हैं, इसलिए शल्य क्रिया के लिए हाथ सबसे प्रधान यंत्र माना गया है। यंत्राणाम प्रकारः। अब देखते हैं कि वो कौन-कौन से यंत्र हैं और उनके कितने प्रकार हैं। छह प्रकार बताए गए थे: स्वास्तिक यंत्र, संदंश यंत्र, ताल यंत्र, नाड़ी यंत्र, शलाका यंत्र और उपयंत्र। तो अब इनकी संख्याएं भी देख लेते हैं। तो स्वास्तिक यंत्र की 24, संदंश यंत्र की 2, ताल यंत्र के 2, नाड़ी यंत्र के 2, शलाका यंत्र के 28 और उपयंत्र के 25। ये हुए हमारे कुछ यंत्र। अब आइए, आपके सामने चित्र स्पष्ट हो रहा है।
कि यंत्र का निर्माण किस प्रकार से किया गया है। आप जैसा कि देख पा रहे हैं, सिंह का चेहरा दिया गया है और उसके बगल में जो यंत्र है उसको सिंह यंत्र कहा जाता है। यानी यह जो यंत्र है उसका जो पकड़ है, जो पकड़ने का जो तरीका है वह सिंह के जबड़े की तरह, यानी जिस प्रकार सिंह अपने शिकार को पकड़ता है उसी प्रकार इस यंत्र का भी मुख है। जैसे कि मान लीजिए ये सिंह का सर है और ये उसका शिकार है, तो ये जो यंत्र है वो उसको इस प्रकार से पकड़ेगा और उसका जो पकड़ है वो इतना मजबूत होगा कि वो उससे छूट नहीं सकता। सिंह अपने जबड़े में अपने शिकार के सर को इस तरह पकड़ लेता है और इसमें से छूटने का कोई वो डर नहीं रहता है। तो इस प्रकार से यह सिंह यंत्र कहलाता है। अगला है, आप देख पा रहे हैं चीता बना हुआ है और चीते के ही मुख की आकृति के समान ही यह यंत्र है। भेड़िया बना है, लोमड़ी बनी है, उनके भी मुखाकृतियों के समान ये यंत्र यहां पर निर्धारित है। अन्य यंत्र हैं, रीछ की तरह है और भी बारहसिंहा है इत्यादि अन्य तरह के भी यंत्र यहां पर वर्णित हैं। आप देख पा रहे हैं। अब यहां पर आप देखते हैं स्वास्तिक यंत्राणि पक्षी मुख सदृशानि या पक्षी चंचु सदृशानि, जिसमें आप देखेंगे काक यंत्र है, कंक यंत्र है, कुरर यंत्र है, चाशय यंत्र है, श्येन यंत्र है, शशघाट यंत्र है, गृद्ध यंत्र है, क्रौंच यंत्र है और अंजलि कर्ण यंत्र है। इसमें आपके स्क्रीन पर केवल चार दिख रहे हैं और बाकी भी अन्य हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, और अन्य ये हैं जो आप देख रहे हैं कि यहां पर भी दिए गए हैं। इस प्रकार से ये टोटल अलग-अलग तरह के पशु मुख सदृश और पक्षी चंचु सदृश यहां पर बताए गए हैं। तो ये हुए आपके कुछ यंत्र जिनके विषय में आपने जाना। तो प्रथम अंश में आपने क्या-क्या समझा, इसको एक बार हम पुनः आवृत्ति के माध्यम से जान लेते हैं कि चिकित्सा विज्ञान के दो विभाग हैं, पहला औषध चिकित्सा और दूसरा शल्य चिकित्सा। सुश्रुत शल्य क्रिया के जनक कहे जाते हैं, वे विश्वामित्र के पुत्र थे।
उनके ग्रंथ का नाम है सुश्रुत संहिता। सुश्रुत का उल्लेख महर्षि वाल्मीकि के द्वारा अपने रामायण में किया गया है। यह उनका प्रमाण है कि सुश्रुत वाल्मीकि से पूर्व हुए थे। सुश्रुत द्वारा चार शल्य विधान कहे गए हैं: यंत्र प्रणिधान, शस्त्र प्रणिधान, क्षार प्रणिधान, अग्नि प्रणिधान इत्यादि। शल्य क्रिया में सौ से अधिक शस्त्र भी बताए गए हैं जिनके जिनके बारे में आपने जाना। आज के लिए इस कार्यक्रम में इतना ही। प्रिय शिक्षार्थियों एवं दर्शकों, आप सभी लोग जुड़े रहें NIOS के लाइव कक्षाओं के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।